So guys, welcome to Daily Football Madness और the biggest game of the year El Clasico is here. Prediction देंगे, टेक्टिकल जो बैटल्स हैं उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे, Lineup का आपको मैं बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले भाई स्टेक के ऊपर क्या है, बहुत चीजें हैं स्टेक के ऊपर। बड़ा मैच है, 42 गेम्स अनबीटन रन, 13 महीने पहले लास्ट टाइम Real Madrid हारी थी लालीगा के अंदर और 42 गेम्स हो चुके हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज क्या है, 43 गेम्स का अनबीटन रन का रिकॉर्ड है और वो है बार्सिलोना का। तो Real Madrid ने या तो मैच जीतना है या ड्रॉ करना है वो रिकॉर्ड इक्वल करने के लिए, और बार्सिलोना को अगर अपना रिकॉर्ड बचाना है तो बार्सिलोना को हराना पड़ेगा, वरना रिकॉर्ड इक्वल हो जाएगा। तो भाई बड़ा मैच है, चीजें स्टेक के ऊपर हैं और ऑन टॉप ऑफ that 3 points की सिर्फ लीड है बार्सिलोना के पास। अगर बार्सिलोना ये गेम जीत जाती है तो 6 पॉइंट्स हो जाएंगे, अगर ये बार्सिलोना गेम ड्रॉ करती है तो 4 पॉइंट्स हो जाएंगे। दोनों मैसिव रिजल्ट्स होंगे बार्सिलोना के लिए। लेकिन अगर Real Madrid ये गेम जीत जाती है होम के ऊपर तो भाई पॉइंट्स डिफरेंस खत्म हो जाएगा और Real Madrid कॉन्फिडेंट फील करेगी बाकी मैचेस के अंदर। तो ये बहुत बड़ा मैच है और जो टीम भी जीतती है, बारसा के लिए ड्रॉ भी अच्छा होगा, विन भी अच्छी होगी, लेकिन अगर Real Madrid जीतती है they would feel के भाई we are back, they are still in obviously La Liga, 3 points का डिफरेंस है, बट Real Madrid लूज करना इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि जो बड़े मैचेस होते हैं इसके अंदर मोमेंटम शिफ्ट हो जाता है और अगर आप कॉन्फिडेंस यहां से ले लेते हैं जीत के, दोनों टीम में से जो भी टीम जीतेगी वो कॉन्फिडेंस लेके जाएगी कि भाई हम अब लालीगा भी निकाल सकते हैं। तो बहुत बड़ा मैच है, चीजें बहुत ज्यादा स्टेक के ऊपर हैं, स्टेक्स आर वेरी हाई। तो देखते हैं कि कौन जीतता है ये मैच। हम Lineup देख लेते हैं दोनों टीम्स की, लेकिन सबसे पहले आप अपनी Prediction लाजमी दे दें कमेंट सेक्शन में, एंड के ऊपर मैं भी अपनी Prediction दूंगा। Real Madrid की क्या न्यूज है, हम सबको पता है कि Thibaut Courtois is out of El Clasico, Rodrygo is out for El Clasico, तो ये बहुत बड़ा धचका है यहाँ पे Real Madrid को। लेकिन क्या Lineup हो सकती है, देखें मेरे हिसाब से टीबो कोर्टुआ बहुत अच्छे कीपर हैं, लेकिन Lunin has been brilliant for Real Madrid, तो इतना बड़ा इशू नहीं होगा। लुनिन जो है वो Lineup के अंदर आ जाएंगे, बाकी फर्लैंड मेंडी होंगे, दो सेंटर बैक्स आपके मिलिटाओ होंगे और रूडिगर होंगे, राइट साइड के ऊपर आपके खेलेंगे वास्केस। चुआमेनी और कमाविंगा का डबल पिवट होना चाहिए और बेलिंगम को थोड़ा सा आप अप टॉप पुश करेंगे जहां पे वो अपनी बेस्ट फुटबॉल खेलते रहे हैं, right in behind, maybe in false nine position sometimes, लेकिन right in behind Vinicius and Kylian Mbappe. और फेडी वलवर्डे को आप पुश करें राइट हाफ स्पेसेस के अंदर जहां पे वो अपनी बेस्ट फुटबॉल खेलते हैं। तो मेरे हिसाब से यही Lineup होने वाली है और ये Lineup होनी भी चाहिए। कहीं ना कहीं 3 सेंटर बैक्स की बात हो रही है, लेकिन I personally feel के कार्लो एंचेलोटी इसी Lineup के साथ जाएंगे। एक तरफ जहां पे Real Madrid के प्लेयर्स इंजर्ड हो रहे हैं, बार्सिलोना के प्लेयर्स जो कि काफी ज्यादा इंजर्ड थे वो वापस आ रहे हैं और रिदम में कुछ प्लेयर्स वापस आ रहे हैं। तो डैनी ओल्मो 90 मिनट्स के लिए मोस्ट लाइकली अवेलेबल होंगे, उन्होंने पार्ट भी लिया था बायर्न म्यूनिख के गेम के अंदर। फ्रैंकी डियोंग ने अच्छे 30-35 मिनट खेले थे तो वो भी अवेलेबल होंगे। मोस्ट लाइकली गावी भी जो कि सेविया के गेम में कुछ मिनट्स खेले थे वो भी अवेलेबल होंगे। तो this is good news and obviously Fermin ने तो बेहतरीन खेला ऑलरेडी और स्टार्ट भी किया था। लेकिन क्या ऑप्शंस अवेलेबल है यहाँ पे हांसी फ्लिक के पास, लेकिन क्या 11 होनी चाहिए और क्या होगी? I understand कि Inaki Pena as a sweeper keeper थोड़ा सा मतलब कॉन्फिडेंस नहीं देते, डर लगता है, लेकिन अब सेंस नहीं बनती स्पेशली बायर्न के गेम के बाद कि आप शेजनी को एकदम से इंक्लूड करें। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि पेना ही खेलेंगे और उनको ही खेलना चाहिए। uh, उसके अलावा बाल्डे, कुबार्सी, इनिगो मार्टिनेस, कुंडे, कसाडो, पेड्री, यही प्लेयर्स खेलेंगे। रफीनिया लेफ्ट साइड के ऊपर, लेफ्ट इंटीरियर पोजीशन पे, Lewandowski up front, Lamine Yamal right side पे। अब मेजर कॉल जो लेनी है वो नंबर 10 या राइट हाफ स्पेसेस के अंदर लेनी है हांसी फ्लिक को यहाँ पे, because it's a good headache भाई, it's a good headache because Fermin ने जिस तरह खेला बायर्न के अगेंस्ट और डैनी ओल्मो आपको पता है क्वालिटी प्लेयर है, क्वालिटी प्लेयर है। देखिए फर्मीन एक टायरलेस वर्क रेट आपको प्रोवाइड करते हैं जो कि उनका एक प्लस पॉइंट है over Dani Olmo, but Dani Olmo is more creative, right, he is more explosive. तो भाई ये बहुत बड़ा कॉल है और यहां पे लेना पड़ेगा डिपेंडिंग ऑन के डैनी ओल्मो की किस तरह की फिटनेस है। I I personally will go for Dani Olmo. मैं मैं डैनी ओल्मो के ऊपर जाऊंगा। फर्मीन ने ऑब्वियसली गेम स्टार्ट किया था, उनको थोड़ा सा रेस्ट भी मिल जाएगा। Don't forget कि it was an high intensity game और ये वाला गेम भी हाई इंटेंसिटी गेम होने वाला है। But I have no problem कि चाहे फर्मीन स्टार्ट करें या फिर डैनी ओल्मो स्टार्ट करें, तो ये मोस्ट लाइकली बारसा की 11 होगी। अब हम थोड़ा टेक्टिकली बात कर लेते हैं, कौन सी बैटल्स देखने को मिलेंगी। सबसे बड़ा जो डिस्कशन पॉइंट है वो ये हो रहा है कि यार बारसा जो बायर्न की गेम से पहले भी हो रहा था, यार इतने पेसी प्लेयर्स हैं बायर्न के पास, हाई लाइन बारसा को नहीं खेलनी चाहिए। लेकिन हांसी फ्लिक ने कहा कि भाई मैं नहीं मानता, मैं तो हाई लाइन ही खिलाऊंगा और आपको शुरू के 20 मिनट आपका जो है वो दिल धक धक कर रहा होगा, आपके मुंह के तक आगे होंगे, ऐसे मुंह से निकल ही रहे होंगे। लेकिन फिर बारसा ने जो है वो कमबैक किया और कंट्रोल लिया गेम के अंदर। तो this is how Hansi Flick will play. I am not expecting Hansi Flick not to not to play high line. वो हाई लाइन ही खिलाएंगे, high risk high reward, this is how it is. You score more than the opposition, you recover quickly. जब बॉल गिव अवे होती है आप ऑपोजिशन हाफ में बॉल रिकवर करने की कोशिश करें, अगर वहां नहीं होती then you push wider areas के अंदर, आप पुश करें कि वो वाइडर एरियाज के अंदर जाएं ताकि आपको रिकवरी का टाइम मिले, जैसे मैंने बायर्न की गेम में भी एक्सप्लेन किया था। This is how Barca will play. तो ऐसा नहीं होने वाला कि बार्सिलोना हाई लाइन नहीं खेलेगी, बारसा को अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर खेलना चाहिए। देखेंगे El Clasico इतना इतना बेहतरीन इसलिए होने वाला है कि Real Madrid is comfortable off the ball also, ठीक है, लेकिन Barcelona is comfortable more on the ball playing in the opposition half. तो एक टीम की स्ट्रेंथ वो अपनी स्ट्रेंथ पे खेलेंगे तो आप भी अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर खेलें, राइट। आप देखें, मैं हमेशा ये बात कहता हूं, जो बारसा का डीएनए है, जो ये जो बारसा के लामासिया के प्लेयर्स आपको दिखती हैं, ये थ्राइव करते हैं, इन्होंने सीखा है बॉल के ऊपर। तो जब ये बॉल के ऊपर नहीं होते तो ऑब्वियसली हमने देखा कि बारसा ने अच्छा कोप अप किया अंडर अंडर हांसी फ्लिक, वो अच्छा वर्क रेट दिखाते हैं, लेकिन कंफर्टेबल कभी भी नहीं होगी बारसा, ठीक है। तो Real Madrid अगर बॉल के ऊपर हो बहुत अच्छी बात है, अगर वो बॉल के ऊपर नहीं है तो वो तब भी कंफर्टेबल है, तो वो अपनी स्ट्रेंथ पे खेलेंगे, आप अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर खेलें। तो हाई लाइन बारसा खेलेगी। यहाँ पे एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो कि हमेशा हमें पिछले दो तीन साल से स्पेशली El Clasicos के अंदर हमें देखने को मिलता है कि अराहो होते हैं और अराहो वर्सेस विनीशियस वाली बैटल होती है, और आ, कभी विनीशियस ने भी जीती है, बट ज्यादातर हमने देखा है कि अराहो कंफर्टेबल, अराहो तंग करते हैं विनीशियस को, लेकिन अराहो अब नहीं है। और अराहो क्यों तंग करते हैं? तो वो डिफेंसिवली स्ट्रांग है, फिजिकली स्ट्रांग है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि वो रिकवरी पेस है उनके पास। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि इनिगो के पास नहीं है, ऑब्वियसली कुंडे के पास है रिकवरी पेस, कुबारसी के पास उतनी रिकवरी पेस नहीं है जितनी अराहो के पास है। ऑब्वियसली कुबारसी की जो स्ट्रेंथ है वो उनकी बॉल प्लेइंग एबिलिटी है, बट अब अराहो नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं? अब देखिए, इन आपने हाई लाइन तो खेलनी है, इन बिहाइंड किलियन एम्बापे ने भी जाना है, विनीशियस ने भी जाना है, बेलिंगम ने भी जाना है। मेन चीज क्या है, मेन चीज कहां पे आपने डिसरप्ट करनी है? जब आप हाई लाइन खेल रहे हैं, ऑपोजिशन हाफ में खेल रहे हैं, आप प्रेस कर रही हैं, आप चैनल्स को ब्रेक कर रही हैं, Real Madrid के पासिंग चैनल्स को ब्रेक कर रही हैं, तो आपने क्या करना है? आपने ये करना है, देखिए वो इन बिहाइंड या फिर थ्रू बॉल तभी निकलेगी, एरियल या थ्रू बॉल इन बिहाइंड तभी निकलेगी जब उनके जो मिडफील्डर्स, डीप प्लेइंग मिडफील्डर्स हैं, जो कि मोस्ट लाइकली कामाविंगा उस पोजीशन के ऊपर खेलेंगे, उनके चैनल्स को आप, उनके पासेस को आप ब्लॉक करें, उनके ऊपर आप प्रेशर क्रिएट करें। इसलिए मेरे हिसाब से राइट हैंड साइड पे कसाडो, कुबारसी, कुंडे और ऑब्वियसली जो राइट हाफ स्पेसेस में प्लेयर खेल रहा होगा ओल्मो और फर्मीन, उनका game top game, even Lamine Yamal का भी वर्क रेट टॉप होना चाहिए उस साइड के ऊपर, ताकि आप वो पासेस को ब्लॉक करें, वो थ्रू या फिर जो इन बिहाइंड थ्रू और एरियल पासेस आप उनको ब्लॉक करें। देखें Real Madrid के पास ना पिछले तीन चार साल के अंदर वो क्वालिटी थी उस पोजीशन पे, टोनी क्रूज थे वहां पे, और अब टोनी क्रूज जो है वो इंस्टाग्राम पे गलत प्रेडिक्शंस दे रहे हैं, अब टोनी क्रूज नहीं है टीम के अंदर, तो वो बेहतरीन प्लेयर था। आपने कितनी दफा देखा है बड़े गेम्स में El Clasico के अंदर, याद है वो आपको इशारा पे तो निकल विनीशियस बॉल आएगी, ठीक है, तो वो नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि क्वालिटी नहीं है, बट अगर आपने गेम पकड़ना है तो उसका ये तरीका नहीं है कि आप लो ब्लॉक के अंदर चले जाओ Real Madrid को खेलने दे, they will kill you off at Bernabeu with that crowd, और वो वो आप नहीं सस्टेन कर पाएंगे बर्नाबेउ के ऊपर। डॉर्टमुंड ने क्या गलती की है? डॉर्टमुंड अगर आप होम पे खेल रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन अगर आप बर्नाबेउ के ऊपर खेल रहे हैं और अगर आप 30, 35 या 40 मिनट भी अगर आप ये सोचते हैं, जो डॉर्टमुंड ने सोचा, नूरी साहिन ने सोचा कि भाई मैं अब दो गोल की लीड बचा लूंगा, वो एक गोल होने की देर थी उन्होंने फाड़ दिया। तो ये नहीं कर सकते आप स्पेशली एट बर्नाबेउ के ऊपर। तो इसलिए आपने अपनी स्ट्रेंथ पे खेलना, हाई लाइन इंटेंसिटी मेंटेन करनी है और जो पासिंग जो पासिंग रेंज है वो ब्लॉक करनी है डीप मिडफील्ड से। वहां से अगर आपने कंट्रोल कर लिया मिडफील्ड को और वहां से पासेस को ब्लॉक कर दिया, स्विचेस को, एरियल स्विचेस को, थ्रू स्विचेस को ब्लॉक कर लिया, तो ऑब्वियसली किलियन एम्बाप्पे और विनीशियस और बेलिंगम उतना ज्यादा गेम में नहीं आ पाएंगे। Obviously it's not that easy, कहना आसान है करना मुश्किल है, बट that is आपको वहां पे, और मुझे आप देखिएगा गेम के अंदर हांसी फ्लिक की टीम इस चीज के ऊपर फोकस करेगी रादर देन कि भाई हम हाई लाइन ना खेलें। तो that is the most important thing. Obviously लोग किलियन एम्बाप्पे की बात कर रहे हैं, विनीशियस की बात, बेलिंगम ये लेफ्ट साइड पे ओवरलोड करेंगे, राइट साइड के ऊपर फेडी वलवर्डे होंगे और वो जो है वहां पे भी आपको केयरफुल रहना है भाई। फेडी वलवर्डे जितने भी प्लेयर हैं, बेलिंगम ये दूर से शूट लेते हैं तो आपने वो स्पेसेस नहीं देनी। तो उनकी सिंपल स्ट्रेटेजी होगी, लेफ्ट से ओवरलोड करेंगे आपको, राइट में स्पेसेस क्रिएट करेंगे और एकदम से स्विच करेंगे, वो आपको स्विच नहीं करने देना, लेफ्ट पे थ्रू नहीं आपने जाने देना और राइट के ऊपर आपने एरियल स्विच नहीं करने देना। That is the most important job of all the midfielders, जो कि हाई अटैकिंग मिडफील्डर्स भी होंगे और जो कि डीएम्स भी होंगे आपके। लेकिन सब लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन कोई इस चीज के ऊपर बात नहीं कर रहा कि Lucas Vazquez is brilliant going forward, but he is, मतलब आप वो गोल देखें जो सेकंड गोल हुआ था उसके अंदर लूकस वास्कस अगर कार्वाल होते तो would have done better right defensively. तो लूकस वास्कस हमेशा से विंगर थे, is defensively not that great. तो people are not talking about कि भाई रफीनिया क्या करेगा उस साइड के ऊपर, रफीनिया क्या करेगा और क्या कर सकता है, पेड्री उस साइड के ऊपर खेलेंगे। ऑब्वियसली फेडी वलवर्डे, आपको पुश बैक करना है Real Madrid को अपने हाफ में, आपको फेडी वलवर्डे को, आपको चुआमेनी को उस साइड से, आपको राइट साइड के ऊपर वास्केस को पुश बैक करना है। जितना आप पुश बैक करेंगे, जितना आप कंट्रोल के अंदर रहेंगे, उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा है। हमने देखा है कि Lewandowski, Pedri, Raphinha, Dani Olmo, Lamine Yamal, जितना बॉक्स लेवेंडोस्की बॉक्स के अंदर और ये जितना प्लेयर्स बॉक्स के करीब होते हैं उतना ज्यादा लीथल होते हैं। तो आपको पुश बैक करना है और रफीनिया वर्सेस लूकस वास्केस भी एक इंटरेस्टिंग बैटल होने वाला है, उसके ऊपर भी नजर रखें। तो भाई ये की एरियाज थे जो मैंने आपको मैं, मैंने डिस्कस कर ली हैं और I think it is going to be a blockbuster game. End to end भी हो सकता है, स्पेसेस काफी ज्यादा होंगी इस गेम के अंदर। मेरी Prediction है टू टू ड्रॉ। मुझे मैं हाई स्कोरिंग गेम देख रहा हूं। ऑब्वियसली I would love के बादशाह जीत जाए। बहुत इंपॉर्टेंट गेम है, मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि भाई क्या चीजें स्टेक के ऊपर हैं। अपनी Prediction लाजमी दें इन द कमेंट सेक्शन और स्कोर लाइन भी बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर। लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।